meen rashi. दोस्तों, जब भी चंद्रमा आपकी कुंडली में 12 नंबर में बैठे हों तब बनती है meen rashi. meen rashi के स्वामी हैं बृहस्पति देव, तो ये राशि बहुत ही शुभ है। meen rashi वाले लोगों की खासियत होती है कि इनमें दया और करुणा की भावना कूट कूट कर भरी होती है, क्योंकि बृहस्पति देव इस राशि के स्वामी हैं और बृहस्पति यहाँ पे अपने सारे गुण दिखाते हैं। तो इस राशि के जो जातक होते हैं वो बहुत ही दयालु होते हैं, बहुत दयालु प्रवृत्ति के होते हैं और अक्सर लोगों की मदद को तत्पर रहते हैं। लेकिन अगर इनके साथ धोखा किया जाए तो ये प्रतिशोधी भी हो जाते हैं, यानी कि बदले की भावना भी इनमें तुरंत आ जाती है और ये बदला लेने के लिए तत्पर भी हो जाते हैं। दोस्तों, meen rashi वाले जातकों की जो सबसे बड़ी खूबी है वो ये है कि ये लोग हमेशा प्रयत्नशील रहते हैं, यानी कुछ ना कुछ करने के लिए हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं। लेकिन जो इनकी सबसे बड़ी कमजोरी है कि ये हर दिन एक नई योजना बनाते हैं और फिर वो योजना धरी की धरी रह जाती है। ये दूसरे दिन दूसरी योजना बनाते हैं और फिर वो योजना भी धरी रह जाती है। यानी कि योजना तो ये लोग बना लेते हैं लेकिन उस योजना पे अमल नहीं कर पाते, तो इनको इस चीज से बचनी चाहिए। और दोस्तों, इनकी एक और जो सबसे बड़ी कमजोरी होती है वो ये होती है कि ये दूसरी के बातों पे बहुत जल्दी आ जाते हैं। इनको किसी और ने कोई प्लान सुना दिया कि आप ये कीजिए, आपको इसमें तरक्की मिलेगी, तो ये जो कार्य कर रहे हैं उसको छोड़कर उस कार्य में लग जाते हैं जो किसी और ने सुझाया हो। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आप अपने योजनाओं पर तटस्थ रहें, उसी में आगे बढ़ते रहें। आपको एक योजना पर चलने से ही सफलता मिलेगी। अगर आप एक साथ बहुत सारे कार्यों को ले लेंगे तो आप कोई भी कार्य अच्छे से नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, बात करते हैं इनके मकान, वाहन और सुख के बारे में। दोस्तों, इनके चौथे घर के कारक होते हैं बुध देव, तो इनको मकान वाहन देते तो हैं लेकिन थोड़ी देर से, यानी कि 32 साल की उम्र के बाद ही इनको अपना मकान या वाहन मिल पाता है। दोस्तों, ये लोग काफी कल्पनाशील होते हैं, इनकी इमेजिनरी जो पावर होती है वो बहुत ज्यादा होती है, जिस वजह से ये बड़े बड़े ख्वाब देखते हैं और ये चाहते हैं कि इनको ये सारी चीजें जल्दी मिल जाए। लेकिन आपको पेशेंस रखना होता है, मेहनत करनी होती है, आप ये सब चीजें हासिल करते हैं लेकिन 32 या 30 साल की उम्र के बाद ही। बुध देव आपको एक अच्छा मकान, एक अच्छा वाहन जरूर देते हैं और आपको जब ये चीजें देते हैं तो वो स्थिर भी रहती हैं। दोस्तों, इनके जो पांचवें घर है उसके कारक हैं चंद्रदेव, तो यहाँ पे ये लोग जो होते हैं बहुत ही रोमांटिक होते हैं।
इनको बहुत ही रोमांटिक लाइफ पार्टनर मिलता है और इनका जो रोमांटिक लाइफ होता है वो सबसे अच्छा होता है, यानी कि सबसे अच्छी रोमांटिक लाइफ अगर किसी की होती है तो मीन राशि वाले लोगों की होती है। ये रोमांस में अव्वल होते हैं और ये लोग एक अच्छे प्रेमी होते हैं, लेकिन अक्सर देखा गया है कि इनका मन जो होता है वो चंचल भी होता है। ये लोग खूबसूरत होते हैं और खूबसूरती के कायल भी होते हैं। दोस्तों, इनको इनका जीवन साथी भी बहुत अच्छा मिलता है, बहुत प्यार करने वाला मिलता है और ये लोग भी अपने जीवन साथी के प्रति बहुत समर्पित होते हैं। ये लोग संगीत से बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं। अक्सर देखा गया है कि मीन राशि वाले लोग जो होते हैं वो गाने में या फिर बजाने में माहिर होते हैं। इनमें कला जो होती है वो कूट कूट कर भरी होती है। ये लोग नृत्य में भी अच्छे होते हैं, अक्सर ऐसा देखा गया है। दोस्तों, अब बात करते हैं इनके प्रोफेशनल लाइफ की। तो दोस्तों, इनके 10वें घर के कारक हैं खुद बृहस्पति देव। तो यहाँ पे बृहस्पति देव इनको एक बहुत अच्छा ज्योतिष बना सकते हैं या फिर एक बहुत ही बेहतरीन शिक्षक हो सकते हैं या प्रोफेसर हो सकते हैं। इसके अलावा ये जुडिशरी के क्षेत्र में भी यानी जज हो सकते हैं। जुडिशरी के क्षेत्र में भी ये बहुत ही अच्छा करते हैं। अक्सर देखा गया है कि मीन राशि वाले लोग जो होते हैं वो बड़े बड़े कोर्ट में जज की पोस्ट पर होते हैं या फिर वकील होते हैं या फिर किसी बड़ी कंपनी के लॉयर होते हैं। तो इन लोगों के लिए लॉ पढ़ना भी बहुत अच्छा होता है। दोस्तों, ये लोग कॉमर्स में, बिजनेस में भी बहुत अच्छा करते हैं। इनके लिए कॉमर्स सब्जेक्ट साइंस से ज्यादा अच्छा होता है। ये लोग कॉमर्स में अव्वल होते हैं। दोस्तों, इन लोगों के लिए गणित भी अच्छा होता है, तो ऐसे लोग बहुत अच्छे गणितज्ञ होते हैं या फिर साइंटिस्ट होते हैं या फिर ज्योतिष होते हैं, यानी या तो एस्ट्रोलॉजर होते हैं या फिर एस्ट्रोनॉमर होते हैं। बहुत ही गुणी होते हैं मीन राशि वाले लोग। इन लोगों के लिए जो हिदायत है वो ये है कि ये लोग अपने मन की चंचलता पर काबू रखें, यानी कि मन को स्थिर रखें, योजनाएं बनाएं तो उस पर टिके रहें। दोस्तों, अब इनके लिए क्या करें और क्या ना करें। इनके लिए जो सबसे पहली हिदायत है वो ये है कि आप अपने कुटुंब को यानी अपने परिवार को खुश रखें। आप अपने पिता के लिए, आप अपने परिवार के लिए जितना करेंगे आपका भाग्य आपको उतना ही साथ देगा। अगर आप अपने कुटुंब से बनाकर नहीं रखेंगे तो आपके जीवन में कठिनाइयां आएंगी और वो बढ़ती ही जाएंगी। जीवन में सफलता पाने के लिए जो सबसे बड़ा मंत्र आपके लिए है वो ये है कि आप कर्जे उतने ही लें जितने आप चुका सकते हैं। अक्सर देखा गया है कि मीन राशि वाले लोग जो हैं वो कर्जे ले लेते हैं अपनी चादर से ज्यादा पैर फैलाने के लिए। दोस्तों, इनकी योजनाएं बहुत बड़ी बड़ी होती हैं और उन योजनाओं को पूरा करने के लिए अक्सर ये बड़े बड़े कर्जे ले लेते हैं जिनको ये बाद में चुका नहीं पाते, और जिस वजह से इनके जीवन में बहुत बड़ी बड़ी समस्याएं आ जाती हैं। तो आप कोशिश करें कि कर्जे से बचें और धोखेबाज लोगों से भी बचें। मीन राशि वाले लोगों को पार्टनरशिप में बिजनेस नहीं करना चाहिए। अक्सर देखा गया है कि पार्टनरशिप में बिजनेस करने से ऐसे लोगों के साथ बहुत बड़ा धोखा हो जाता है। कोशिश करें कि जब आप पार्टनरशिप में बिजनेस करें तो सामने वाले को अच्छे से परख लें, सारे पेपर सारे कागजात जो है वो अच्छे से पढ़ लें, तभी उसमें हस्ताक्षर करें या फिर उस काम में आगे बढ़े, नहीं तो आपके साथ बहुत बड़ा धोखा हो सकता है। दोस्तों, अगर आपके जीवन में बहुत कठिनाइयां आ रही है, मीन राशि वाले लोगों के जीवन में बहुत कठिनाइयां आ रही है, तो आप बृहस्पतिवार का व्रत करें, इससे आपकी कठिनाइयां दूर हो जाएंगी। इसके अलावा आपको केले के जड़ में हर बृहस्पतिवार को जल डालना है, इससे भी आपकी परेशानियां दूर हो जाएंगी। हो सके तो किसी भी शुभ काम को करने से पहले पीले वस्त्र को धारण कीजिए या फिर पीला वस्त्र पहनकर ही कोई शुभ काम करने को निकलिए, आपके काम जरूर बनेंगे। अगर आपके जीवन में परेशानियां बहुत ज्यादा है और आप उससे निकल नहीं पा रहे हैं तो आपके लिए एक हिदायत है कि दोस्तों, आप अपने घर के उत्तरी दिशा में कोई भी कचरा या कूड़ा ना रखें। हो सके तो वहां पे एक केले का पेड़ लगाएं और उस केले के पेड़ के जड़ में हर दिन आप चने की दाल और जल अर्पण करें, इससे भी आपके जीवन की परेशानियां दूर हो जाएगी। दोस्तों, आपको बृहस्पतिवार का व्रत तो करना ही है, लेकिन इसके अलावा इस केले के पेड़ के जड़ में आपको प्रत्येक दिन जल डालना है और उसके साथ उसी जल में आप चने के दाल को भी डाल दीजिए। हो सके तो थोड़ा सा गुड़ भी आप उसमें डाल दीजिए और उसके बाद ही आप अपने घर से निकलिए किसी भी कार्य को करने के लिए। इससे आपके जीवन की कठिनाइयां दूर होगी, आपके कर्जे भी धीरे धीरे खत्म हो जाएंगे। इसके अलावा एक और उपाय आप कर सकते हैं, हर पूर्णवासी को आप अपने घर में सत्यनारायण भगवान की पूजा करवाएं। किसी पंडित से करवा सकते हैं तो ठीक है, वरना खुद भी कथा करें और प्रसाद ग्रहण करें। इससे भी आपके जीवन की परेशानियां धीरे धीरे दूर हो जाएंगी। अगर आप ऐसा लगातार साल भर करते हैं तो आप खुद में महसूस करेंगे कि आपके जीवन की कठिनाइयां धीरे धीरे दूर हो गई। इसके अलावा आपको अपने जबान पर भी थोड़ा सा लगाम रखना चाहिए, यानी कि जब आप बाहर जाएं तो अपने भेद किसी को ना बताएं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अगर आपकी लाइफ में कोई परेशानी है ज्योतिष से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट डाल सकते हैं। कोशिश करूंगी कि आपकी परेशानी जरूर दूर करूं।